Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. तो शुरू करते हैं social health from SSC class 10 science 2 chapter number 9, जिसका देखेंगे Lecture 1, जो पेज नंबर 101 से लेके 103 के ऊपर आधारित होगा। एंड आज का अपना थीम थोड़ा डार्क है, ठीक है, थोड़ा सा हल्का सा अंधेरे में है, बिकॉज कुछ डार्क टॉपिक्स के बारे में, डार्क चीजों के बारे में बात करेंगे। And if you are new to channel, subscribe करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। We also have a Telegram channel जिसकी लिंक आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, फटाफट जाके ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम के ऊपर बिहाइंड द सीन चीजें, रेगुलर अपडेट्स, लाइव लेक्चर्स का शेड्यूल्स, ये सब कुछ मैं पोस्ट करते रहता हूं। And before we start with the lecture, chapter में क्या रिड्यूस्ड है वो आपको बता देता हूं। देखो, मराठी में हमें रिडक्शन मिला है। चैप्टर नंबर 9 सामाजिक आरोग्य, social health, पेज 101 पर निरीक्षण करा व चर्चा करा, ऑब्जर्व एंड डिस्कस। ये जो पूरा चार्ट है फैक्टर्स अफेक्टिंग social health का, वो रिड्यूस हो चुका है, निकल चुका है, उसके ऊपर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आएंगे। फिर 103 पे विचार करा, थिंक, तुलना करा, कंपेयर। 104 पे थोड़े आठवां, रिकॉल अ लिटिल। 105 के ऊपर इंटरनेट माझा मित्र, इंटरनेट इज माय फ्रेंड। ये एकदम चिंदी चपाटी छोटे छोटे डब्बे बिब्बे हटा दिए गए हैं, ठीक है, उसमें से तो वैसे भी कुछ आता नहीं है, पूछते भी नहीं है, फालतू का रिडक्शन है। फिर 105 पर साइबर गुन्हे, साइबर क्राइम जो है वो पूरा पैराग्राफ रिड्यूस हो चुका है, उसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। एंड 106 पर माहित आहे का तुम्हाला, ये जो डब्बा है डू यू नो, ये भी हट चुका है। तो ये तीन ही मेजर रिडक्शन है, ठीक है, निरीक्षण करा, चर्चा करा, साइबर गुन्हे, माहित आहे का तुम्हाला, तीन चीजें बड़ी रिड्यूस हुई है, ठीक है। अब तुम्हारी स्कूल शुरू होगी, ऑफलाइन लेक्चर शुरू होंगे, तुम स्कूल जाओगे तो एक ऑब्जर्वेशन करना, ठीक है, थोड़ा सा ऑब्जर्व करो। क्लासरूम में जाओ, कुछ बच्चे तुम्हें दिखेंगे जो कंटिन्यूसली चपड़ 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 बड़बड़ चालू रहती है उनकी। These students are highly interactive. मच्छी मार्केट बना रखा होता है, घोंघाट चल रहा होता है, बहुत बातें होती हैं, हाईली इंटरैक्टिव बच्चे होते हैं। फिर कुछ स्टूडेंट्स होते हैं, दीज आर ओकेजनली इंटरैक्टिव, दो तीन लोगों के साथ सुमड़ी में बैठ के शांति से बात करेंगे, ज्यादा चिल्लम चिल्ली घोंघाट नहीं रहेगा, सुमड़ी में कोमड़ी बने हुए रहेंगे, ठीक है, ओकेजनली इंटरैक्टिव। एंड फिर कुछ बच्चे होते हैं जो बिल्कुल बात नहीं करते, these are not interactive at all. ये वाले बच्चे एकदम शांत बैठेंगे, चुपचाप अपना काम करते रहेंगे। ये वाले जो बच्चे हैं ना, जो किसी से बात नहीं कर रहे हैं, these students are not very social. Not very social मतलब क्या, इनके ज्यादा फ्रेंड्स नहीं है, ये लोग ज्यादा इंटरैक्ट नहीं करते, कम्युनिकेट नहीं करते, रिलेशनशिप बिल्ड नहीं करते किसी के साथ। These students are not very social.
अब हम social health पढ़ रहे हैं तो सोशल का मतलब तो मुझे थोड़ा थोड़ा समझ में आ गया। हेल्थ क्या होती है देखिए, there are two aspects of health. Health के कितने एस्पेक्ट होते हैं? दो एस्पेक्ट होते हैं, ठीक है। एक होती है फिजिकल हेल्थ, मतलब fit in the body, body fit होनी चाहिए तुम्हारी, तुम चल पा रहे हो, कूद पा रहे हो, अपने काम कर पा रहे हो, तुम्हें फिजिकली कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिजिकली हेल्दी हो, फिजिकली फिट हो। एंड मेंटल हेल्थ होती है, मींस साउंड इन माइंड। अब बहुत सारे लोग होते हैं जो फिजिकली फिट हैं, बाहर से कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत सारा दर्द, दुख, सैडनेस लेकर घूम रहे हैं, डिप्रेस्ड होते हैं बहुत सारे लोग, मेंटली अनस्टेबल हो जाते हैं, सुसाइड वगैरह कर देते हैं। एंड इसके अलावा भी और बहुत सारे टाइप के मेंटल डिसऑर्डर्स भी होते हैं ना, ठीक है। तो अगर मैं बोलूं कोई बंदा परफेक्टली हेल्दी है, मतलब वो फिजिकली भी फिट होना चाहिए एंड मेंटली भी फिट होना चाहिए। एंड एक और बात, हमारा जो डब्ल्यू एच ओ है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इन्होंने हेल्थ की डेफिनेशन हमें क्या दी है, ध्यान से सुनना। Health is a state of complete physical, physically fit, mental, mentally fit and social wellbeing. Physically fit होना चाहिए, मेंटली फिट होना चाहिए एंड सोशली भी फिट होना चाहिए। ये सोशल वर्ड कहां से आता है देखो, the word social comes from the Latin word socius which means friend, ठीक है। तो ये जो वर्ड है सोशल वो कहां से आया है? सोशियस विच मींस फ्रेंड, ठीक है। And not merely the absence of disease और इन्फर्मिटी। इन्फर्मिटी मतलब क्या? डिसऑर्डर। तुम्हें कोई बीमारी नहीं है, कोई डिसऑर्डर नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरी तरह फिट हो। आप फिजिकली भी फिट होने चाहिए, मेंटली भी फिट होने चाहिए एंड सोशली भी फिट होने चाहिए, तब जाके मैं बोल सकता हूं कि एक बंदा परफेक्टली हेल्दी है, ठीक है। Health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely the absence of disease और इन्फर्मिटी। ये हो गई तुम्हारी हेल्थ की definition according to W H O. तो अब ये social health का मतलब क्या होता है, हमें कौन सी डेफिनेशन एग्जाम में लिखनी है देखो। Social health means it is the ability of a person to establish relationships with other people. तुम्हारे फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, माँ बाप हैं, तुम्हारा स्पाउस होगा, गर्लफ्रेंड होगा, बॉयफ्रेंड होगा, हस्बैंड होगा या वाइफ होगा, उन सब लोगों के साथ, दूसरे लोगों के साथ आप किस तरह से कम्युनिकेट करते हो, इंटरैक्ट करते हो, उनके साथ किस तरह से रिलेशनशिप्स बिल्ड करते हो, ये जो आपकी एबिलिटी होती है उसको हम social health बोलते हैं। सिंपल बात है, ठीक है। The ability of a person to establish relationships with other people. अच्छा, एक और बात, मान लो फैमिली गैदरिंग पे आए हो, तुम्हारे माँ बाप बैठे हैं, रिलेटिव्स बैठे हैं, तो उनके साथ कैसे बात करनी है, कैसे पेश आना है, ये तुम्हें पता है। एंड अगर तुम तुम्हारे दोस्तों के साथ बैठे हो तो तुम्हारा बिहेवियर कंप्लीटली 360 डिग्री चेंज हो जाता है, बात करने का तरीका एकदम अलग हो जाता है। एंड वैसे ही अगर आप ऑफिस में हो, तुम्हारे कलीग्स हैं, तुम्हारे बॉस हैं, उनके साथ बात करें तो एक प्रोफेशनल टोन आ जाता है, यहां पर तुम्हारा बिहेवियर चेंज हो जाता है।
एंड वैसे ही अगर तुम तुम्हारे स्पाउस के साथ, हस्बैंड वाइफ गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, इनके साथ बात कर रहे हो तो यहाँ पर भी बिहेवियर चेंज हो जाता है, मीठी मीठी प्यारी प्यारी बातें होंगी। एंड वैसे ही अगर तुम किसी के फ्यूनरल पे गए हो, किसी का डेथ हो गया, तो वहाँ पर भी किस तरह बिहेव करना है ये आपको पता है। तो अकॉर्डिंग टू डिफरेंट सिचुएशंस हम हमारा बिहेवियर चेंज कर सकते हैं। The ability to change one's own behaviour according to changing social situations is a very important characteristic of social health. कहाँ किस तरह पेश आना है, कहाँ तमीज दिखानी है, कहाँ बदतमीज बन सकते हो, ये तुम्हें पता है। And that is a very important characteristic of social health. ठीक, अच्छा, अब फैक्टर्स अफेक्टिंग social health, इसके ऊपर कुछ ना कुछ क्वेश्चन आता है तो बहुत ध्यान से सुनना। Social health किस फैक्टर पे डिपेंड करती है? सबसे इंपॉर्टेंट बात, satisfying basic needs such as रोटी, कपड़ा, मकान एंड मेडिसिन, दवाइयां, फॉर अ गुड हेल्थ। ठीक है, वी आर फॉर्चुनेट भाई, हमारा नसीब अच्छा है, ये सारी चीजें हमें मिल रही हैं, इजीली एक्सेसिबल हैं। लेकिन दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ये नहीं मिल पा रहा है या फिर बहुत मुश्किल से मिल पा रहा है। ठीक है, उनके लिए इतना ईजी नहीं है रोटी, कपड़ा, मकान, दवाइयां लेकर आना। तो क्या उनके उतने ज़्यादा फ्रेंड्स होंगे? क्या उनके भी रिलेटिव्स उनके साथ उतना अच्छा रिलेशन मेंटेन करते होंगे? क्या ये लोग भी उतना इंटरैक्ट, उतना कम्युनिकेट कर पाते होंगे? नहीं कर पाते होंगे। ठीक है, तो ये जो बेसिक नीड्स होती हैं इंसान की, ये भी तुम्हारे social health को अफेक्ट कर रही हैं। And there are various other factors such as a strong personality, तुम्हारे अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, तुम खुद को किस तरह कैरी करते हो, क्या लोगों को तुमसे बात करना पसंद है, क्या उनको तुम्हारी पर्सनालिटी पसंद आ रही है, ठीक है, ये भी मैटर करेगा। वैसे ही having large number of friends and relatives, उनके साथ तुम किस तरह रिलेशनशिप्स मेंटेन करते हो, बात करते हो, इंटरैक्ट करते हो, ये मैटर करेगा। वैसे ही proper use of your alone time और योर पर्सनल टाइम, तुम्हारे पास जो खुद का वक्त बचा है उसमें तुम सो रहे हो, टाइम वेस्ट कर रहे हो, फोन चला रहे हो, गेम खेल रहे हो, या फिर कोई स्किल सीख रहे हो, खुद को अपग्रेड कर रहे हो, इंप्रूव कर रहे हो, ये मैटर करेगा। वैसे ही ट्रस्ट इन अदर्स, क्या तुम लोगों पे भरोसा कर पा रहे हो, क्या लोग तुम पे भरोसा कर पा रहे हैं, ये भी मैटर करेगा। And respect and acceptance for others, तुम तुम्हारे दोस्तों को, रिलेटिव्स को, तुम्हारे माँ बाप को, एल्डर्स को, टीचर्स को, क्या तुम उन्हें रेस्पेक्ट कर रहे हो? जितना तुम रेस्पेक्ट दोगे उतना तुमको रेस्पेक्ट वापस मिलेगा। एंड ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जिनका पोजीशन तुमसे लो रहेगा, ठीक है, लोअर पोजीशन के लोग होते हैं, क्या उनको भी तुम रेस्पेक्ट कर रहे हो, क्या उनको भी तुम एक्सेप्ट कर रहे हो? ये सारी चीजें, all of these factors are very important for a good social health. अभी मैंने आपको कुछ फैक्टर्स बताए जो आपके social health को अफेक्ट करते हैं। अब आपको कुछ फैक्टर्स बताता हूं जो आपके social health को डिस्टर्ब कर सकते हैं, डैमेज कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Mental Stress की, मानसिक ताण। और ये मानसिक ताण बहुत सारे रीजंस की वजह से आ सकता है। सबसे पहले कंपटीशन, देखो competition has increased in opportunities for education. एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं, जेडब्ल्यू और नीट का लाखों लोग एग्जाम लिखते हैं, लेकिन मेडिकल की और आईआईटी की सीट्स कितनी हैं? थाउजेंड्स में। लाखों लोग एग्जाम लिख रहे हैं लेकिन सबको एडमिशन नहीं मिलने वाला है, कंपटीशन बहुत ज्यादा है। फिर मान लो आपने ग्रेजुएशन कर लिया, फिर आप जॉब लेने जा रहे हो, आप एम्प्लॉयमेंट के लिए जा रहे हो, एक कंपनी आती है हायरिंग करने के लिए, सिर्फ 5 वैकेंसीज हैं लेकिन 50 लोग इंटरव्यू दे रहे हैं, तो यहां पर भी कंपटीशन बहुत ज्यादा है। यस, एंड फिर अगर आप सोचते हो मैं खुद का बिजनेस खड़ा कर दूंगा, स्टार्टअप चालू कर दूंगा, पैसे कमा लूंगा, तो नहीं होता यार ऐसे भी। बिजनेस में भी एक रेस लगी हुई है। एंड ऑब्वियस सी बात है, इतना मेहनत करने के बाद अगर मुझे प्रॉपर एजुकेशन जैसा मुझे चाहिए नहीं मिल रहा है, जो मुझे जॉब चाहिए वो मुझे नहीं मिल रही है, एंड मेरा बिजनेस भी अगर फेल हो रहा है, तो डेफिनेटली Mental Stress आने वाला है। लेकिन what is the reason for this competition? यार इतना ज्यादा कंपटीशन इंडिया में क्यों है? Due to constant increase in population. Population जो है, आबादी बढ़ते ही जा रही है, कम होने का नाम नहीं ले रही है। जितने ज्यादा लोग होंगे उतना ज्यादा कंपटीशन होगा। सिंपल सा हिसाब है ना। तो इसका सॉल्यूशन क्या है सर? क्या करें, कहां जाएं? Be the best in the field. आप जिस फील्ड में जा रहे हो, be the best so that you can crush your competition. आपके साथ कोई खड़ा ना रह पाए, खुद को उस लायक बनाओ, उस लेवल पे प्रिपेयर करो, यही सॉल्यूशन है। ये एक बात हो गई। फिर ये लोग ने बोला है, सुनो, children are facing the problems of loneliness, अकेलापन, एंड Mental Stress, मानसिक ताण, due to reasons like nuclear family. Nuclear family मतलब रेडियो एक्टिव नहीं होता, न्यूक्लियर मतलब क्या, छोटी सी फैमिली, माँ बाप बच्चा, सिर्फ 3 लोग हैं। अब इसमें अगर मम्मी एंड पापा दोनों काम पर जा रहे हैं, घर के बाहर हैं, बच्चा घर पे अकेला है, तो क्या होगा? अगर उस बच्चे के दोस्त हैं तो वो इंटरैक्ट कर रहा है, सोशली एक्टिव है, ठीक है। लेकिन अगर बच्चे के दोस्त भी नहीं है तब जाके बच्चा पूरी तरह अकेला हो जाएगा। Will he face loneliness, अकेलापन फेस करेगा, एंड बच्चे का social health अफेक्ट होने वाला है। सिंपल। फिर एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, बहुत सारे घरों में होता है, सिटीज में भी होता है, विलेजेस में भी होता है, there are many bindings on girls. लड़कियों पर पाबंदी होती है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, तुम लड़की हो तुम्हें क्या पता है। लेकिन लड़का जो चाहे कर सकता है। There is excessive freedom for boys, जो चाहे करे, लड़का है ना, कुछ भी कर सकता है। अच्छा, boys enjoy the concession from their domestic duties. लड़कों को घर का काम नहीं करना है, उनसे एक्सपेक्ट नहीं किया जाता। But girls have a compulsion. अगर लड़की है तो किचन संभालना है, खाना बनाना है, कपड़े धोने हैं, कपड़े सुखाने हैं, भांडी घासनी है, झाड़ू मारना है, ये सारे काम लड़की से एक्सपेक्ट किए जाते हैं। ऐसा क्यों?
लड़के से क्यों नहीं एक्सपेक्ट किया जा रहा है? लड़के को क्यों इतना कंसेशन मिल रहा है? ये भी एक बात है ना। देखो, ये तो घर के अंदर का प्रेशर है जो लड़की फेस कर रही है, घर के अंदर का प्रेशर है। लेकिन वो लड़की जब कॉलेज जाती है, स्कूल जाती है या फिर काम पर जाती है, girls have to unnecessarily face the problems like teasing and molestation. आपको पता है ना ये सब क्या है। देखो, अगर कहीं पे ऐसी क्राउडेड प्लेस में जाना पड़े लड़की को, मान लो कि ट्रेन में जाना पड़ रहा है या फिर बस में जाना पड़ रहा है, तो कोई ना कोई नीच आदमी मिलता ही है। अब आप सबके पास फोन है, आप सब न्यूज़ पढ़ते हो, तो आपको पता है अपने कंट्री में कितने सारे मोलेस्टेशन के, रेप के केसेस आ रहे हैं। बताने की ज़रूरत नहीं है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता है ऑलरेडी, बट हम भूल जाते हैं, ठीक है। And girls have to face this every day. जो लोग काम पर जा रहे हैं, स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें उनके साथ रोज़ हो रही हैं। तो hundred percent girls will also face mental stress due to all such problems and of course gender inequality भी है ना, घर के अंदर भी प्रेशर है और घर के बाहर भी प्रेशर है। अब बात करते हैं about a very very big problem जो हमारा यूथ, हमारा यंग जनरेशन फेस कर रहा है, that is Addiction. अब तुम लोग चौदह पंद्रह साल के हो, मतलब you people are adolescents, and तुम तुम्हारे दोस्तों का, क्लासमेट्स का बहुत ज़्यादा सुनते हो, है ना, उनकी एडवाइस फॉलो करते हो। Peer group influence is stronger in case of adolescents. Peer group मतलब दोस्त और क्लासमेट्स। तुम हमेशा उनके साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करने की कोशिश करोगे। You always prefer the company of your friends. माँ बाप के साथ थोड़ी बैठोगे टाइम पास करने के लिए, दोस्तों के साथ बैठोगे। एंड अगर तुम्हारे दोस्त अच्छे हैं, सुशील हैं, तो उनकी जो अच्छी क्वालिटीज हैं, गुड हैबिट्स हैं, वो आप फॉलो करोगे। वो पढ़ाई कर रहे हैं, आप भी पढ़ाई करोगे। वो अच्छे काम कर रहे हैं, आप भी अच्छे काम करोगे। लेकिन अगर आपके दोस्त नालायक निकलते हैं तो उनकी जो गंदी आदतें हैं, बुरी हैबिट्स, बैड हैबिट्स हैं, वो भी आप धीरे धीरे फॉलो करने लगोगे। ऐसा होता है, बहुत बार होता है। ये एक बात हुई। एंड अपने देश में ना बहुत सारे बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं जो बड़ों को कॉपी करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। उनका कोई बड़ा भाई होगा, उनका कोई बड़ा दोस्त होगा, माँ बाप होंगे, एंड वो लोग जैसा करते हैं, माँ बाप या फिर वो बड़ा भाई जैसा कर रहा है वैसा वो बच्चा कॉपी करने की कोशिश करेगा। माँ बाप अगर तंबाकू खा रहे हैं तो बच्चा भी बोलेगा, अरे मेरे को भी ट्राई करने का है, ऐसा क्या मजा आता है, ऐसा क्या जादू मिल रहा है इसमें, मुझे भी कोशिश करनी है, मुझे भी ट्राई करना है। Children in their early age try tobacco, cigarette फूकना शुरू कर देते हैं। बहुत ही दस दस बारह बारह साल के बच्चे फूक रहे हैं, गुटखा खाना शुरू करते हैं, दारू पीना शुरू करते हैं, एंड ऑब्वियसली चरस एंड गांजा। एंड हमें लगता है कि ये ड्रग्स है यार, इतनी सारी चीज़ें इलीगल हैं, बैंड है, बच्चों को कहाँ से मिल रही हैं? बहुत ईजीली मिल जाती हैं, बहुत ईजीली एक्सेसिबल है ये सारी चीज़ें, आपको नहीं पता, मिल जाती हैं। एंड बच्चे ट्राई करने लगते हैं। क्यों ट्राई करते हैं पता है? उसके तीन रीज़न हैं।
एक तो है पीयर ग्रुप प्रेशर। एक एग्जांपल देता हूं, मान लो आप इलेवेंथ में कॉलेज में गए एंड आपने कुछ नए दोस्त बनाए, फिर उसमें से एक आधा वो दोस्त था, नालायक दोस्त था जो फूक रहा है या दारू पी रहा है, वो आके आपको बोलेगा ये पार्थ सुनना, ट्राई करना, फूक के तो देख, अरे मजा आएगा। मैं बोलेगा नहीं यार, यार ये सब मुझे नहीं करना, ऐसी गंदी आदतें मुझे फॉलो नहीं करनी। अरे यार दोस्त नहीं है क्या, मर्द नहीं है, मर्द है ना पार्थ, पार्थ मर्द है ना, हाँ ट्राई करना करना करना। एंड बहुत सारे लोग होते हैं जो ऐसे प्रेशर में आकर ये सारी चीज़ें शुरू कर देते हैं, प्रेशर में घुस जाते हैं, ऐसा भी होता है। एक बात हो गई। फिर symbol of high standard living, तुम किसी बंदे को देखोगे मस्त सूट बूट पहन के टकाटक खड़ा रह के ऐसा फूक रहा है एंड कितना कूल दिख रहा है, कितना स्मार्ट दिख रहा है, तुम्हें भी उसके जैसा बनना है, तुम्हें भी कूल दिखना है, तो तुम भी फूके, फूकोगे, फूकना शुरू करोगे, ऐसा भी होता है। And obviously as an imitation of elders, बड़े कर रहे हैं तो कितने कूल लग रहे हैं, मुझे भी करना है, हम उन्हें कॉपी करते हैं। तो ये सारी वजह से, these are all the reasons छोटे छोटे बच्चे इन सारी आदतों में घुस जाते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं temporarily intoxicating drugs of plant origin. Drugs of plant origin मतलब यहाँ किसकी बात हो रही है, मैरिजुआना की बात हो रही है, वीड की बात हो रही है, गांजा की बात हो रही है। अब गांजा जो है, वीड, उसमें ना बहुत सारे हार्मफुल केमिकल्स होते हैं जो इंटॉक्सिकेट करते हैं, नशा चढ़ाते हैं, ठीक है। उसमें से एक केमिकल होता है टी एच सी, एंड ये सारे chemicals they can permanently damage your nervous system, ठीक है। नशा जो चढ़ते रहता है उस नशे से तुम्हारा नर्वस सिस्टम परमानेंटली डैमेज हो सकता है, तुम्हारा मस्क्यूलर सिस्टम डैमेज हो सकता है, तुम्हारा हार्ट डैमेज हो सकता है, it can cause heart attack, ये सारी चीज़ें भी होती हैं, ठीक। अच्छा, एंड लास्ट ईयर हमने ये पढ़ा है, we have already studied the carcinogenic effects. Carcinogenic मतलब क्या, cancer causing effects of tobacco containing substances on mouth and lungs. तंबाकू खाने से, सिगरेट फूकने से, गुटखा खाने से माउथ कैंसर हो सकता है, लंग कैंसर हो सकता है, ये हमने पढ़ा है ना। आप अगर मूवी देखने जाते हो तो ट्रेलर्स के पहले वो मुकेश की स्टोरी आती है ना, मुकेश को माउथ कैंसर हो गया था because of which he died. तो ये सारी चीज़ें हमें पता है यार, हम देखते हैं आजू बाजू लेकिन भूल जाते हैं। एक सवाल पूछा है यहाँ पर, कैन यू टेल, क्या आप बता सकते हो, have you ever seen the person inebriated? Inebriated मतलब क्या, इंटॉक्सिकेटेड, नशे में धुत। Inebriated with drugs और लीकर लॉइटरिंग ऑन डर्टी प्लेसेस, नशे में धुत इंसान को गंदी जगह पर, कचरे के डब्बे के बाजू में, सड़क पर या फिर गटर में गिरे हुए देखा है, कभी ना कभी कहीं ना कहीं देखा होगा। अब आपको एक बात बताऊं, humans are the most evolved, मानते हो ना, we are the smartest animals on earth. And ऐसा स्मार्टेस्ट एनिमल इस पिटीफुल कंडीशन में, नशे में पड़ा हुआ है, इज दिस कंडीशन एक्सेप्टेबल?
Obviously not. एक और बात, you must have read the news about many deaths due to poisonous liquor. जहरीली शराब पीने से बहुत सारे लोग मर जाते हैं, ऐसी न्यूज आते रहती है। एक आर्टिकल आपके लिए लाया हूं, हरी भूमि का आर्टिकल है, देखो। जहरीली शराब पीने से 21 लोगों की हुई थी मौत, ईडी ने दोषी संजय प्रताप सिंह की संपत्ति की जब्त। ये तो एक आर्टिकल है, कितने लोग मरे? 21 लोग मरे। अगर आप गूगल करते हो अल्कोहल पॉइजनिंग्स इन इंडिया, ऐसा बड़ा सा लिस्ट आ जाएगा। विकिपीडिया का पेज है, गूगल कर लो, आपको मिल जाएगा। 100 लोग कहीं मर गए, कहीं 150 लोग मर गए, कहीं 200 लोग मर गए, 300 लोग मर गए पॉइजनस लिकर पीने के बाद। लेकिन ये लिकर पॉइजनस कैसे हो जाती है, ऐसा क्या हो जाता है उसके अंदर, व्हाई डज दिस हैपन? सुनो, लिकर कैसे बनती है, शराब कैसे बनती है? Liquor is produced from alcohol obtained through fermentation of substances. हमने पढ़ा है ना, ये शुगर के फर्मेंटेशन से अल्कोहल बनता है एंड उस अल्कोहल से लिकर बनती है, शराब बनती है, बराबर। लेकिन अगर ये प्रोसेस बराबर से ना की जाए, if this process is performed in a wrong way, तो पॉइजनस लिकर बन जाती है। लिकर के अंदर कौन सा अल्कोहल होता है? Ethyl alcohol, ethanol, C two H five O H, ये हमें पता है। लेकिन अगर फर्मेंटेशन बराबर ना किया जाए या फिर उसमें कुछ कंटामिनेशन आ गया है तो मेथनॉल भी बन जाता है, मिथाइल अल्कोहल पढ़ा है ना हमने, C H three O H. And methanol is the most poisonous alcohol, जिसको पीने से डेफिनेटली क्या होने वाला है? Death. It is very very toxic, ठीक है। एंड कुछ लोग क्या करते हैं पता है, अल्कोहल कंटेंट इंक्रीज करने के लिए जानबूझ के मेथनॉल मिक्स करते हैं, ठीक है। तो क्या बन जाता है? पॉइजनस लिकर बन जाएगा and it will prove fatal for many at a time. 150, 200, 300 लोग मर सकते हैं because of such poisonous liquor. बात समझ में आ रही है आपको क्या हो रहा है? ठीक, एक और बात, एक्सेसिव अल्कोहलिज्म से, बहुत सारी दारू पीने से क्या होगा? एक तो तुम्हारा नर्वस सिस्टम अफेक्ट होने वाला है, तुम्हारा ब्रेन अफेक्ट होगा, तुम्हारा लिवर अफेक्ट होगा, लिवर भी बराबर से काम नहीं करेगा, फेल हो सकता है। एट द सेम टाइम तुम्हारा लाइफ स्पैन जो है, आयुष्य, वो भी कम होने वाला है ड्यू टू अल्कोहलिज्म। ये एक बात हमें पता है। फिर ब्रेन डेवलपमेंट इन एडोलेसेंट्स, तुम लोग 14-15 साल के हो ना, अगर अभी से दारू पीना शुरू करते हो तो तुम्हारा ब्रेन बराबर से डेवलप नहीं होगा। Brain development in adolescents will be hindered. Hindered मतलब क्या, बराबर से नहीं होगी। एंड इसके वजह से क्या होगा, तुम्हारा मेमोराइजेशन, तुम्हारा लर्निंग, तुम्हारा कॉन्सेंट्रेशन, ये सब कुछ अफेक्ट होने वाला है। तुम चीजों पे ध्यान नहीं दे पाओगे, पढ़ नहीं पाओगे, बराबर। And addictive persons cannot think rationally. जो लोग पिए हुए होते हैं, ड्रंक होते हैं, वो लोग सीधा सोच नहीं सकते, झगड़ा करेंगे, राड़ा करेंगे, गाली गलौज करेंगे, बच्चे को जाके मारेंगे, बीवी को जाके मारेंगे, अब्यूजिव हो जाते हैं।
बराबर है। Due to this the person has to face social, mental and familial illness along with physical illness. उसके दोस्त उससे दूर हो जाएंगे, सोशल डिस्टेंस हो जाएगा ना, सोशल डिस्टेंसिंग हो जाएगी। मेंटल मतलब ऑब्वियसली वो खुद बंदा जो है वो मेंटली अनस्टेबल हो जाएगा। फैमिलियल इलनेस, बीवी छोड़ के चली जाएगी, बच्चा छोड़ के चला जाएगा, एंड वो फिजिकली अनफिट तो होने वाला है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं ड्यू टू एक्सेसिव अल्कोहलिज्म। बात करते हैं एक और फैक्टर के बारे में जो हमारे social health को अफेक्ट करता है, दैट इज Incurable disease. देखो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको Incurable disease हो जाती है, ऐसी बीमारी जो क्योर नहीं होती, वो बीमारी जिंदगी भर चलती रहेगी। एग्जाम्पल है हमारे पास AIDS, acquired immuno deficiency syndrome, AIDS, ठीक है। फिर वी हैव टीबी, ट्यूबरक्यूलोसिस, लेप्रसी होता है, कुष्ठ रोग बोलते हैं इसको हिंदी में, एंड मेंटल डिसऑर्डर्स। तो ये जो पेशेंट्स होते हैं जिनको Incurable disease हुई है, उनको सोसाइटी में बहुत ज़्यादा इग्नोर किया जाता है, कम्युनिटी से बाहर कर दिया जाता है, उनके दोस्त दूर हो जाएंगे, रिलेटिव्स छोड़कर चले जाएंगे, ठीक है, एकदम अकेले हो जाते हैं ये लोग। तो क्या इनकी social health अफेक्ट होने वाली है? बिल्कुल होने वाली है, बराबर। एंड बहुत सारे घरों में ऐसा होता है कि जो बुजुर्ग लोग होते हैं, ओल्ड पीपल, उनकी भी नीड्स को इग्नोर किया जाता है एंड उनको ओल्ड एज होम्स में शिफ्ट कर दिया जाता है। तो even this will harm the social health. तो आज का कार्यक्रम यहीं पे समाप्त करते हैं। देखो हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी हैं, Mental stress पढ़ा, सबसे पहले तो social health क्या होती है वो हमने देखा, फिर Addiction देखा, ठीक है, एंड लास्ट में क्या देखा, Incurable disease. तो ये टॉपिक्स के ऊपर जो भी सवाल पूछे जाते हैं वो सारे एंड में मैंने डाले हैं। बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर मैंने आपको दिया है, कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए भी दिए हैं जिसका आंसर्स आप ढूंढिए, बहुत ईजी वाले हैं, मिल जाएंगे इजीली, ठीक है। एंड अगर लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, एंड मिलते हैं अगले लेक्चर में। Peace out.